हेलो स्टुडवेंट्स पम देंड liksom आवर क्लास नो फर्ल टेक उसमाल्ज लिलこちら हेँ फेटर्ण लिफ हमने पेज नंबर स्थेकटंड़ परकिया देखा लिफ ड्रा करना और कलर्ण करना अज देखने वाले है a pattern leaf तो यहां पे एक leaf दिया है और उसमें दिये 2nd picture में जो में दिया है वोब खालीए दिया है वहां पे आमने hang on target बर जहर आद अलग इस तरह से pattern डॉख करने तो इसके लिए हमें लगने वाले है आज sketch pen तो यहांपे में sketch pen यूज कर रही हूँ आप पेंसिल कलर भी यूज कर सकते हुए तो फर्स मैं लेने वाली हूँ यहाँ पे ब्लू कलर यहाँ पे देखे जो small triangle shape दी है उसे हमें मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रही हूँ तो यहाँ पे मैंने directly मैं sketch pencil करने वाली हूँ अगर आपको sketch pen से directly नहीं आ रहे है तो आपको first pencil से draw करना है then उसके उपर sketch pen से outline करनी है now start our work तो first यहाँ पर मैं small triangle यहाँ पर draw करना है चोटी चोटे triangle हमें यहाँ पर draw करने है और जिस तरह से यहाँ पर जगवें उसी तरह से जगवें हमें arrange करने है उस triangle को यह हो गया हमारा first pattern then second में ले रहे हूँ यहाँ पर circle तो यहाँ पर जो red color यूज किया है वही color में ले रहे हूँ तो यहाँ पर हमें इस तरह से red color से चोटे बड़े big small circle यहाँ पर draw करने है अगर आपको यहाँ पर जादा जगह बड़ी है तो बड़ा circle कीजिए जगह छोटी है तो छोटा कीजिए इस तरह से हमें उस जगह में पूरे circle arrange करने है दें थर्ड अमारा भी थर्ड वाला pattern हम करेंगे draw देखे यह हो गया हमारा second pattern दें अभी यहाँ पर थर्ड वाला pattern तो यहाँ पर थर्ड वाला pattern कुन सा है zigzag line तूसी तरह से हमें zigzag line यहाँ पे draw करनी है केसी लगी बच्चों आपको यह वाली drawing आज की इसी तरह से आपको पूरा pattern complete करना है यहाँ पर हो गया है हमारा third pattern दें अभी हम यहाँ पर sketchment लिए मैंने तो यहाँ पर हम circle ड्रॉ करने वाले यहाँ तो इस तरह से हमें first देखो यहाँ पर one circle एक एक circle उपर ड्रॉ किया इस तरह से हमें यहाँ पर circle ड्रॉ करना है अगर आपको डायरेटी इस तरह से नहीं आ रहा है तो आपको first pencil से आप draw कीजिए then next उसके उपर आपको sketch pen से आप outline कर सकते हो इस तरह से यहाँ पर हमारी pattern drawing complete हो गई इस तरह से आपको पूरा picture complete करना है देखी बच्चो इस तरह से हमारी पूरी pattern drawing complete होगे देख हम अभी यहाँ पे हमें black sketch pen लेना है और black sketch pen से उसके उपर इस तरह से हमें outline करनी है आप outline scale की साहता से भी कर सकते हो कैसी लग रही है आपको drawing बहुत सुन्दर इस तरह से आपको different types के pattern draw करना आएगा इसी तरह से आपको यह picture complete करनी है और मुझे send करनी थैंक्यू all of you